Hello friends, welcome back to my channel Ajeet study centre. तो आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं एनसीईआरटी कक्षा दसवीं के विषय हिंदी पाठ पाँच, उत्साह और अट नहीं रही है, जो कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के द्वारा लिखा गया है। तो इस दोनों कविताओं से बनने वाले जितने भी वन लाइनर प्रश्न हैं, इन सभी प्रश्नों को हम आज के इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक ध्यान से देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। वन लाइनर प्रश्न का संग्रह देखने से पहले सबसे पहले अभी हम लोग जानेंगे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के बारे में। तो चलिए देखिए, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म बंगाल के महिषादल में, कहाँ पर? तो बंगाल के महिषादल में सन 1899 ईस्वी में हुआ। वे मूलतः गढ़ाकोला, जिला उन्नाव, उत्तर प्रदेश के निवासी थे। यानी कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जो थे वो कहाँ के निवासी थे? उत्तर प्रदेश राज्य के निवासी थे। कौन सा जिला? उन्नाव जिला। और कहाँ पर? वे गढ़ाकोला से थे। निराला की औपचारिक शिक्षा नौवीं तक महिषादल में हुई थी। उनकी जो औपचारिक शिक्षा हुई थी कहाँ पर हुई थी? नौवीं तक हुई थी। कहाँ पर? महिषादल में। और उन्होंने स्वाध्याय से, यानी कि उन्होंने सेल्फ स्टडी करके संस्कृत, बांग्ला और अंग्रेजी का ज्ञान अर्जित किया। कौन कौन भाषा का ज्ञान अर्जित किया? तो संस्कृत का, बांग्ला का और अंग्रेजी का। वे संगीत और दर्शन शास्त्र के गहरे अध्येता थे। कौन कौन? तो देखिए, संगीत और दर्शन शास्त्र के। आगे है, रामकृष्ण परमहंस और विवेकानंद की विचारधारा ने उन पर विशेष प्रभाव डाला। कौन कौन वे दो महापुरुष थे जिनके विचारधारा ने उन पर विशेष प्रभाव डाला? तो वे दो महापुरुष थे, रामकृष्ण परमहंस और स्वामी विवेकानंद। आगे देखते हैं, निराला का पारिवारिक जीवन दुखों और संघर्षों से भरा था। आत्मीय जनों के असामयिक निधन ने उन्हें भीतर तक तोड़ दिया। साहित्यिक मोर्चे पर भी उन्होंने अनवरत संघर्ष किया। सन 1961 ईस्वी में उनका देहांत हो गया। देखिए, उनका जन्म हुआ था 1899 ईस्वी में और उनका मृत्यु हो गया 1961 ईस्वी में। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, उनकी प्रमुख काव्य रचनाएं हैं। कौन कौन है? अनामिका, परिमल, गीतिका, कुकुरमुत्ता और नए पत्ते। यानी कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के जो प्रमुख काव्य रचनाएं हैं वो हैं अनामिका, परिमल, गीतिका, कुकुरमुत्ता और नए पत्ते। उपन्यास, कहानी, आलोचना और निबंध लेखन में भी उनकी ख्याति अविस्मरणीय है। निराला रचनावली के आठ खंडों में उनका संपूर्ण साहित्य प्रकाशित है। यानी कि कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जो संपूर्ण साहित्य है वो निराला रचनावली के नाम से प्रसिद्ध है। किस रचनावली के नाम से प्रसिद्ध है? निराला रचनावली के नाम से। कितने खंडों में? आठ खंडों में। कितने खंडों में प्रकाशित है? आठ खंडों में।
आगे, निराला विस्तृत सारोकारों के कवि हैं। दार्शनिकता, विद्रोह, क्रांति, प्रेम की तरलता और प्रकृति का विराट तथा उदात्त चित्र उनकी रचनाओं में उपस्थित हैं। उनके विद्रोही स्वभाव ने कविता के भाव जगत और शिल्प जगत में नए प्रयोगों को संभव किया। छायावादी रचनाकारों में उन्होंने सबसे पहले मुक्त छंद का प्रयोग किया। देखिए, छायावादी रचनाकारों में कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने सबसे पहले किस छंद का प्रयोग किया? मुक्त छंद का। शोषित, उपेक्षित, पीड़ित और प्रताड़ित जन के प्रति उनकी कविता में जहाँ गहरी सहानुभूति का भाव मिलता है, वहीं शोषक वर्ग और सत्ता के प्रति प्रचंड प्रतिकार का भी भाव मिलता है उनकी कविताओं में। तो चलिए अब हम लोग यहाँ पर पढ़ते हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के द्वारा लिखी गई उत्साह और अट नहीं रही है कविता से बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी को। चलिए, पहला में है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म कब हुआ था? तो देखिए, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म हुआ था अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। कब हुआ था? अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। आगे है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म कहाँ हुआ था? तो उनका जन्म हुआ था बंगाल के महिषादल में। कहाँ पर हुआ था उनका जन्म? बंगाल के महिषादल में। देखिए आगे है निराला मूलतः कहाँ के निवासी थे? तो निराला जो थे वो मूल रूप से निवासी थे गढ़ाकोला, जो कि उत्तर प्रदेश के उन्नाव जिला में है। कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश के उन्नाव जिला में और गढ़ाकोला में वो वहाँ के वे निवासी थे। लेकिन उनका जन्म हुआ था कहाँ पर हुआ था? बंगाल के महिषादल में उनका जन्म हुआ था। आगे है निराला की औपचारिक शिक्षा महिषादल में किस कक्षा तक हुई? तो देखिए, निराला की औपचारिक शिक्षा महिषादल में हुई थी नौवीं कक्षा तक। किस कक्षा तक हो पाई थी? नौवीं कक्षा तक। आगे, निराला ने स्वाध्याय से किन भाषाओं का ज्ञान अर्जित किया? तो निराला ने सेल्फ स्टडी करके, स्वाध्याय करके वे संस्कृत, बांग्ला और अंग्रेजी भाषा का अध्ययन किया, यानी कि तो वे अध्ययन करके उनके ज्ञान अर्जन किया। भाषा से हटकर निराला ने और किन विषयों का अध्ययन किया? तो भाषा से हट करके वे संगीत तथा दर्शन शास्त्र के विषयों का अध्ययन किया। आगे है निराला किनके विचारों से अत्यधिक प्रभावित थे? तो निराला जो थे वो रामकृष्ण परमहंस और स्वामी विवेकानंद के विचारों से अत्यधिक प्रभावित थे।
निराला का संपूर्ण साहित्य किस नाम से प्रकाशित हुआ? तो निराला का जो संपूर्ण साहित्य है वो निराला रचनावली के नाम से प्रकाशित हुआ। कितने खंडों में? तो वो प्रकाशित हुआ था आठ खंडों में। यानी कि निराला रचनावली कुल कितने खंडों में प्रकाशित हुआ? आठ खंडों में। किस नाम से? निराला रचनावली के नाम से। आगे है, निराला की प्रमुख काव्य रचनाएं हैं कौन कौन से हैं? देखिए, अनामिका, परिमल, गीतिका, कुकुरमुत्ता एवं नए पत्ते। तो ये जो हैं वो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के काव्य रचनाएं हैं। कौन कौन है? तो देखिए, अनामिका, परिमल, गीतिका, कुकुरमुत्ता और नए पत्ते। आगे है, निराला ने अपनी 18 वर्षीय पुत्री के निधन के शोक में किस शोक गीत की रचना की थी? जब सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की 18 वर्षीय पुत्री का निधन हो जाता है तो उस समय वे सरोज स्मृति शोक गीत की रचना किए। कौन स्मृति? सरोज स्मृति। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के दृष्टिकोण से। आगे है, निराला किस स्वभाव के कवि माने जाते हैं? तो निराला जो हैं वो विद्रोही स्वभाव के कवि माने जाते हैं। किस स्वभाव के कवि माने जाते हैं? विद्रोही स्वभाव के। आगे है, निराला की रचनाएं किस प्रवृत्ति की हैं? तो निराला की रचनाएं जो हैं वो छायावादी प्रवृत्ति की हैं। आगे है, छायावादी रचनाओं में पहली बार कैसे छंद का प्रयोग निराला ने शुरू किया? तो वे सबसे पहले शुरू किए थे मुक्त छंद का। कौन छंद का? मुक्त छंद का। नेक्स्ट है, निराला की मृत्यु कब हुई? तो निराला की मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में और जन्म हुआ था अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। आगे है, उत्साह किस प्रकार का गीत है? तो उत्साह जो है एक आह्वान गीत है। उत्साह किस प्रकार का गीत है? आह्वान गीत। उत्साह गीत में किसे संबोधित किया गया है? तो उत्साह गीत में बादलों को संबोधित किया गया है। किसको संबोधित किया गया है उत्साह में? बादलों को। आगे है, कवि बादल से क्या अपील करते हैं? तो कवि बादल से अपील करते हैं, क्या अपील करते हैं? घनघोर गर्जन के साथ बरसने की। क्या अपील करते हैं? तो घनघोर गर्जन के साथ बरसने की। आगे है, बादल की तुलना किससे की गई है? तो बादल की तुलना की गई है बच्चों के काले घुंघराले बालों से। किससे तुलना की गई है? तो बादल की तुलना की गई है बच्चों के काले घुंघराले बालों से। आगे है, कवि किस बादलों से बरसने का आग्रह करता है? तो कवि जो हैं वो नवजीवन के बादल से बरसने का आग्रह करता है। किन बादलों से? तो नवजीवन के बादलों से।
आगे है, कवि किन बादलों से छुपने का आग्रह करता है? तो कवि किन बादलों से छुपने का आग्रह करता है? तो देखिए, कठोर वज्र शक्ति के बादलों से, कठोर वज्र शक्ति के बादल से कवि छुपने का आग्रह करता है। और बरसने का आग्रह किन बादलों से करता है? नवजीवन के बादल से। आगे है, आकाश में उमड़ते घुमड़ते बादल कैसे प्रतीत होते हैं? तो आकाश में उमड़ते घुमड़ते बादल जो हैं वो बेचैन प्रतीत होते हैं। नेक्स्ट है, समस्त धरती किससे परेशान है? तो समस्त जो धरती है वो परेशान है भीषण गर्मी से। किससे परेशान है? भीषण गर्मी से। आगे है, धरती को कैसा बताया गया है? तो गर्म और तप्त। धरती को कैसा बताया गया है? गर्म और तप्त। आगे है, बादल बरस कर किसे तृप्त करेंगे? तो बादल बरस करके तृप्त करेंगे धरती को। किसको तृप्त करेंगे? धरती को। तो फ्रेंड्स, ये था सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के द्वारा लिखा गया उत्साह और अट नहीं रही है कविता से बनने वाला सभी महत्वपूर्ण वन लाइनर प्रश्न। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। धन्यवाद।